सबसे पहले तो रंग पंचमी की बहुत बहुत शिपकामना है फाइव मिनिट स्टोरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज एक ऐसी कहाने सुनाओंगी कि दिमाग के तार खुल जाएंगे आपके एक ब्रामर्ट था किसी राजा के घर गया बहुत अच्छे से पूजा करी राजा ने उसे एक बकरी दी बोला यह बहुत दूद देती है और तुम्हें दूद की कभी कमी नहीं होगी दूद से दहीं बनाना भगवान को भी भोग लगाना खुद भी खाना वो चले लगा जंगल से निकला रस्ते में उसे चाठ ठक दिखाए दिये चाठ ठक मिनने सोचा कि इसको लूट लेते हैं उसने का लेकिन यह राजा से तोफ़ा लेकि आ रहा है अगर राजा को यह बात पता चली तो राजा हमें कहीं का नहीं छोड़ेगा तो उसने बोला हम ऐसा कुछ करेंगे कि यह बकरी हमें खुद दे कर जाएगा तो पहला ठक उस वक्ति से मिला बोला पंडी जी नमस्कार परणाम आप कैसे हैं घदे को लेकर कहा जा रहे हैं तो उसने बोला घदा अरे बेवकुफ यह तो बकरी है बोला नहीं पंडी जी आपको क्या हो गया राजा ने बेवकुफ बना दिया यह तो घदा है या बकरी पर इस बार वो मोन रहा और उसने कोई जवाब नहीं दिया ठग भी चला गया ब्रहमन भी चला गया वो अपने गाओं के बिल्कुल सीमा पर जब पहुँचा तो उसे चौता ठग मिला चौते ठगने का नमश्कार सूसवागतम कैसे हैं आप आपका कहीं राजा के हा गये थे राजा ने घदा दिया बस इतनी बोलने की देरी थी उसके बाद रहमन को बहुत गुसा है उसने बोला मैं इस घदे को सीमा पार छोड़ने जा रहा था अपने गाओं के काम करो तुम ही इसे छोड़ाओ और राम राम करता हुआ राजा को कोसता हुआ वो चला गया हम भी जिन्दगी में ऐसा ही करते हैं बिना जाने अन जाने जैसे जिसने हमारे कान भरे हम वैसा ही मान लेते हैं और सामने वाली बकरी को भी घदा समझने लगते हैं और हमारी जिन्दगी की चाबी हम दूसरों के पास रखते हैं कहानी कैसी लगी जरूर बताईगा कमेंट सामने वाला कहता है आप यह नहीं कर सकते तो आप उसे जरूर करकर दिखाएं कि यह आप कर सकते हैं